Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे उत्तराखंड टॉप 50 क्वेश्चंस जो आपके उत्तराखंड पुलिस, पटवारी, लेखपाल, बंदी रक्षक, LDC and other one day exam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखें। वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा आप सभी से कि जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड 5.5 के यहाँ पे सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। सुबह 10 बजे और शाम 8 बजे यहाँ पे क्विज का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर इंपॉर्टेंट अपडेट्स, PDFs यहीं पे शेयर की जाती हैं। लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, मदमहेश्वर मंदिर कौन से शिखर पर स्थित है? मदमहेश्वर स्थित है आपका चौखंबा शिखर पर। देखिए मदमहेश्वर मंदिर जो है ये रुद्रप्रयाग जिले में स्थित है, जिसे द्वितीय केदार कहा जाता है। यह मंदिर चौखंबा शिखर पर स्थित है। पांडव शैली में निर्मित इस मंदिर में भगवान शिव की नाभि की पूजा होती है। अगला क्वेश्चन है, हेमवती नंदन बहुगुणा ने लोकतांत्रिक समाजवादी पार्टी का गठन कब किया? हेमवती नंदन बहुगुणा ने लोकतांत्रिक समाजवादी पार्टी का गठन किया आपके उन्नीस सौ उनासी ईस्वी को। देखिए हेमवती नंदन बहुगुणा के अगर हम जन्म की बात करें तो इनका जन्म उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में पौड़ी के बुधानी गांव में हुआ था। इन्हें गढ़वाल जाता है। चंद्रभानु गुप्त जी द्वारा इन्हें नटवर लाल की उपाधि दी गई। तो आप ये भी ध्यान रखें, जो हेमवती नंदन बहुगुणा हैं इन्हें भानु चंद्रभानु गुप्त द्वारा नटवर लाल की उपाधि दी गई। अगला क्वेश्चन है आपका, देहरादून में घंटाघर की नींव किसने रखी? देहरादून में घंटाघर की नींव रखी सरोजिनी नायडू ने। देखिए देहरादून में घंटाघर की नींव 24 जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी को रखी गई। तो आप ये ध्यान रखें, सरोजिनी नायडू तत्कालीन जो राज्यपाल थी, इसकी नींव तत्कालीन राज्यपाल सरोजिनी नायडू ने रखी। घंटाघर का उद्घाटन उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में लाल बहादुर शास्त्री ने किया। इसकी ऊंचाई की अगर हम बात करें, देहरादून में जो घंटाघर है इसकी ऊंचाई की अगर हम बात करें तो इसकी ऊंचाई है पिचासी मीटर। अगला क्वेश्चन है, गढ़वाल का अशोक किसे कहा जाता है? गढ़वाल का अशोक कहा जाता है अजय पाल को। देखिए अजय पाल गढ़वाल के परमार वंश का सैंतीसवां राजा था। इसके कार्यकाल की अगर हम बात करें तो अजय पाल का कार्यकाल 1490 ईस्वी से लेकर 1519 ईस्वी तक रहा। अजय पाल ने अपनी राजधानी देवलगढ़ 1512 ईस्वी में राजप्रसाद बनवाया और इसने 1517 ईस्वी में राजधानी जो है देवलगढ़ से श्रीनगर स्थानांतरित की। अजय पाल को गढ़वाल का कृष्ण भी कहा जाता है, तो आप ध्यान रखें, आपसे पूछा जा सकता है कि गढ़वाल का कृष्ण किसे कहा जाता है, ये कहा जाता है अजय पाल को। अगला क्वेश्चन है, प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई? प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत हुई 7 अप्रैल 1973 को। देखिए प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत 7 अप्रैल 1973 को हुई, जिसके अंतर्गत आरंभ में 9 बाघ अभ्यारण्य बनाए गए। आज की आज इसकी संख्या बढ़कर 50 हो गई है, तो आप इसको ध्यान में रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, उच्च स्थलीय पौध शोध संस्थान कहाँ स्थित है? उच्च स्थलीय पौध शोध संस्थान स्थित है आपका श्रीनगर में। देखिए श्रीनगर की बात करें तो श्रीनगर का पुराना नाम है ब्रह्म क्षेत्र या श्री क्षेत्र। श्रीनगर को गढ़वाल का दिल्ली भी कहा जाता है। उच्च स्थलीय पौध शोध संस्थान श्रीनगर पौड़ी गढ़वाल में स्थित है। तो आपसे जिला पूछा जाता है तो ये पौड़ी गढ़वाल आ जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन है, कालिदास की जन्मस्थली माना जाता है। कालिदास की जन्मस्थली माना जाता है कविल्टा को। देखिए कविल्टा रुद्रप्रयाग जनपद में काली मठ के पास ये कविल्टा नामक स्थान स्थित है, तो आप ये ध्यान में रखेंगे। अगला है, प्रसिद्ध सोमेश्वर महादेव मंदिर का निर्माण 700 ईस्वी में कराया था। प्रसिद्ध सोमेश्वर महादेव मंदिर का निर्माण 700 ईस्वी में कराया था राजा सोमचंद ने। अगला क्वेश्चन है, देवप्रयाग का प्रसिद्ध रघुनाथ मंदिर किस शैली का है? देवप्रयाग में स्थित जो रघुनाथ मंदिर है ये है आपका द्रविड़ शैली में, द्रविड़ शैली का मंदिर है ये। अगला है, लाल कुआं को नगर पंचायत का दर्जा कब दिया गया? लाल कुआं को नगर पंचायत का दर्जा दिया गया 1978 ईस्वी में। देखिए लाल कुआं जो है ये नैनीताल जिले में स्थित एक नगर है, यह कुमाऊं मंडल के अंतर्गत आता है, ये आप सभी को पता ही होगा। लाल कुआं बिड़ला समूह की एक बड़ी पेपर मिल के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है और 23 दिसंबर 1975 ईस्वी को लाल कुआं को राजस्व ग्राम घोषित किया गया और 1978 ईस्वी में इसे नगर पंचायत का दर्जा दिया गया। अगला क्वेश्चन देखिए, कुमाऊं का चाणक्य किसे कहा जाता है? कुमाऊं का चाणक्य कहा जाता है हर्षदेव जोशी को। हर्षदेव जोशी को कुमाऊं का चाणक्य कहा जाता है, इन्हें कुमाऊं का शिवाजी भी कहा जाता है। तो आप ये भी ध्यान रखें, जो हर्षदेव जोशी हैं इन्हें कुमाऊं का शिवाजी भी कहा जा सक कहा जाता है। राहुल सांकृत्यायन ने इन्हें विभीषण की संज्ञा दी, तो आप ये ध्यान रखेंगे। अगला है, गाइस, वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें। चैनल पे नए हैं तो हमारे YouTube channel study with aim को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगला क्वेश्चन है आपका, टिहरी हाइड्रो डेवलपमेंट कॉरपोरेशन की स्थापना कब हुई? टिहरी हाइड्रो डेवलपमेंट कॉरपोरेशन की स्थापना हुई 12 जुलाई 1988 ईस्वी को। देखिए फरवरी फरवरी उन्नीस सौ नवासी से टिहरी हाइड्रो डेवलपमेंट कॉरपोरेशन ने टिहरी जल परियोजना का कार्यभार संभाला। तो आप ध्यान रखें, अगर टिहरी बांध की बात करें, टिहरी डैम की, टिहरी बांध बनाने की स्वीकृति योजना आयोग द्वारा उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में दी गई। यह परियोजना भागीरथी एवं भिलंगना नदी के संगम पर स्थित है। टिहरी बांध एशिया का सबसे ऊंचा व दुनिया का चौथा सबसे ऊंचा बांध है, ये आप ध्यान में रखेंगे। इसकी ऊंचाई की अगर हम बात करें तो 260.5 मीटर इसकी ऊंचाई है, 260.5 मीटर इसकी ऊंचाई है। इस बांध का डिजाइन जेम्स ब्रून ने बनाया था। अगला क्वेश्चन है, मसूरी में इंटरनेशनल स्कूल की स्थापना कब हुई? मसूरी में इंटरनेशनल स्कूल की स्थापना हुई उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी को। इसके अलावा देखिए सेंट जॉर्ज विद्यालय जो आपका मसूरी में स्थित है, इसकी स्थापना की अगर बात करें तो इसकी स्थापना अठारह सौ तिरपन ईस्वी में हुई। इसके साथ ही वुड स्टॉक की स्थापना 1901 ईस्वी में मसूरी में की गई। तो इसके अलावा और भी चीज़ें यहाँ पे आपको बता दी जाती है, आप नोट डाउन जरूर करें। लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासनिक अकादमी भी मसूरी में स्थित है। इसकी स्थापना कब हुई, इसका आपको आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। आज का ये आपके लिए क्वेश्चन है कि लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासनिक अकादमी की स्थापना कब हुई। अगला क्वेश्चन देखिए, जिया रानी का मेला किस स्थान पर लगता है? जिया रानी का मेला लगता है आपके रानी बाग में। देखिए रानी बाग की बात करें, रानी बाग नैनीताल जिले में स्थित है। इसका पुराना नाम था चित्रशिला, चित्रशिला इसका पुराना नाम था। रानीबाग में जिया रानी का मेला लगता है। इसके अलावा देखिए शीतला माता मंदिर और मार्कंडेय ऋषि की तपस्थली भी रानीबाग में ही स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए, मनोहर श्याम जोशी को किस उपन्यास के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? मनोहर श्याम जोशी को क्याप उपन्यास, क्याप नामक उपन्यास के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। देखिए मनोहर श्याम जोशी, इनका जन्म 1935 ईस्वी को अजमेर मेहुआ में हुआ, लेकिन ये मूल रूप से अल्मोड़ा के थे। उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में दूरदर्शन पर पहला नाटक हम लोग धारावाहिक मनोहर श्याम जोशी ने लिखा। मनोहर श्याम जोशी को 2006 में ध्यान दें, मनोहर श्याम जोशी जो हैं इनको 2006 में क्याप उपन्यास के लिए, क्याप नामक उपन्यास के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो आपसे पूछा जा सकता है, आयोग पूछ सकता है कि कब किया गया, तो आपको पता होना चाहिए 2006 में किया गया है क्याप उपन्यास के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित। क्याप व कसब जो हैं इनके कुमाऊनी उपन्यास है, तो आप ये भी ध्यान रखें किस भाषा के उपन्यास हैं, ये भी आयोग पुटअप की कर सकता है आपसे क्वेश्चन। अगला है आपका अस्कोट वन्यजीव विहार का क्षेत्रफल कितना है। अस्कोट वन्यजीव विहार का क्षेत्रफल है आपका 600 वर्ग किलोमीटर। देखिए अस्कोट वन्यजीव विहार की स्थापना उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में पिथौरागढ़ जिले में की गई। यह वन्यजीव विहार 600 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला है। अस्कोट वन्यजीव विहार कस्तूरी मृग के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। अगला है मैथिली शरण गुप्त का जन्म कब हुआ? मैथिली शरण गुप्त का जन्म हुआ अठारह सौ छियासी ईस्वी में। मैथिली शरण गुप्त का जन्म अठारह सौ छियासी ईस्वी को चिर चिरगांव झांसी, जो उत्तर प्रदेश में स्थित है, यहाँ पे हुआ था। इनके मूल नाम की अगर हम बात करें तो उनका मूल नाम था मिथिलाधीप नंदनी शरण। तो आप ध्यान रखें, मिथिलाधीप नंदनी शरण जो है ये मैथिली शरण गुप्त का मूल नाम था। मैथिली शरण गुप्त ने द्विवेदी जी के नेतृत्व में रहकर सरस्वती पत्रिका के अनेक रचनाएं सरस्वती पत्रिका के लिए अनेक रचनाएं लिखी। ये दद्दा के नाम से जाने जाते हैं, तो आप ये ध्यान में रखें जो मैथिली शरण गुप्त हैं ये दद्दा के नाम से जाने जाते हैं। स्वतंत्रता के बाद ये भारतीय संसद में राज्यसभा के सदस्य मनोनीत किए गए। भारत सरकार द्वारा इन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, तिपरा बमक ग्लेशियर किस जनपद में स्थित है? तिपरा बमक ग्लेशियर स्थित है आपके चमोली जनपद में। देखिए तिपरा बमक ग्लेशियर जो है ये गोविंद घाट चमोली में स्थित है। अगला है, उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की स्थापना कब हुई? उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की स्थापना हुई आपके 17 सितंबर 2014 को। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाला जिला है। सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाला जिला है उधम सिंह नगर जिला। देखिए उधम सिंह नगर जिला राज्य का सबसे दक्षिणी जिला है। उधम सिंह नगर के क्षेत्रफल की अगर हम बात करें तो 2542 वर्ग किलोमीटर उधम सिंह नगर जिले का क्षेत्रफल है। इस जिले की सीमाएं दो जनपद नैनीताल एवं चंपावत से मिलती है। उधम सिंह नगर जिले के गठन की अगर हम बात करें तो इसका गठन 30 सितंबर उन्नीस सौ पचानवे ईस्वी को हुआ था। यहाँ का कुल लिंगानुपात है 920 और उधम सिंह नगर जिले की कुल साक्षरता दर की अगर हम बात करें तो उधम सिंह नगर जिले की कुल साक्षरता दर है तिहत्तर दशमलव एक जीरो प्रतिशत, जिसमें महिला साक्षरता दर है चौंसठ दशमलव पाँच प्रतिशत और पुरुष साक्षरता दर है इक्यासी प्रतिशत। तो आप नोट डाउन जरूर करें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके आगामी एग्जाम के लिए। गाइस वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं कि आउट ऑफ फिफ्टी आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट रहे आज के और आपका वीडियो आपको कैसी लग रही है। अगला क्वेश्चन है 1930 ईस्वी में स्वाधीन प्रजा नामक साप्ताहिक पत्र का संपादन किसने किया? 1930 ईस्वी में अल्मोड़ा में स्वाधीन नामक प्रजा स्वाधीन प्रजा नामक साप्ताहिक पत्र का संपादन किया विक्टर मोहन जोशी ने। देखिए मोहन जोशी ने ईसाई धर्म अपना लिया था, जिसके बाद इनका नाम विक्टर जोसेफ हो गया था। इन्होंने अल्मोड़ा में क्रिश्चियन यंग पीपल सोसाइटी की स्थापना की, तो आप ये भी ध्यान में रखेंगे। 1930 ईस्वी को अल्मोड़ा झंडा सत्याग्रह का नेतृत्व मोहन जोशी ने किया था। अगला है आपका मंसार का मेला किस जनपद में लगता है? मंसार का मेला लगता है आपके पौड़ी जनपद में। अगला क्वेश्चन है नैनीताल राजभवन की नींव कब पड़ी? नैनीताल राजभवन की नींव पड़ी 27 अप्रैल अठारह सौ सतानवे ईस्वी को। देखिए उन्नीस सौ ईस्वी को, उन्नीस सौ ईस्वी में राजभवन बनकर पूर्ण तैयार हो गया। उच्च न्यायालय भवन का निर्माण सर सेंटोनी मैकडोनल्ड ने किया था। तो आपसे पूछा जा सकता है जो आपका राजभवन है या उच्च न्यायालय है, ये इस भवन का निर्माण किसने किया? तो ये किया है सर सेंटोनी मैकडोनल्ड ने, जो गौथिक शैली में बना है। तो आप ये ध्यान रखें, गौथिक शैली में निर्मित है राजभवन नैनीताल का। अगला क्वेश्चन है उत्तराखंड में किसके जन्म दिवस को प्रेरणा दिवस के रूप में मनाया जाता है? उत्तराखंड में नरेंद्र सिंह नेगी के जन्म दिवस को प्रेरणा दिवस के रूप में मनाया जाता है। देखिए प्रेरणा दिवस कब होता है, अगर पूछा जा, जाता है आपसे कि प्रेरणा दिवस कब मनाया जाता है, ये मनाया जाता है 12 अगस्त को। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन जरूर करें। अगला है प्रसिद्ध रोबस गुफाएं कहाँ स्थित है? प्रसिद्ध रोबस गुफाएं स्थित है आपके गुच्चू पानी देहरादून में। अगला क्वेश्चन है गोल्डन वैली किसका उपनाम है? गोल्डन वैली उपनाम है बागेश्वर का। अगला क्वेश्चन है, जाख मेला किस जनपद में लगता है? जाख मेला लगता है रुद्रप्रयाग जनपद में। अगला क्वेश्चन देखिए, लड़ीधुरा मेला का आयोजन कब होता है? लड़ीधुरा मेले का आयोजन होता है कार्तिक पूर्णिमा को। देखिए, लड़ीधुरा मेला चंपावत के बाराकोट में स्थित पमदा के देवी मंदिर में लगता है। इस मेले का आयोजन कार्तिक पूर्णिमा के दिन होता है। इसमें स्थानीय लोग बाराकोट तथा काकड़ गांव में धुनी बनाकर रात भर गाते हुए देवता की पूजा करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, जौनसारी जनजाति में राजनीतिक जागरूकता का जनक किसे माना जाता है? जौनसारी जनजाति में राजनीतिक जागरूकता का जनक माना जाता है गुलाब सिंह को। अगला क्वेश्चन है, केदारताल किस जिले में स्थित है? केदारताल स्थित है आपके उत्तरकाशी जिले में। देखिए, उत्तरकाशी में गंगोत्री से 20 किलोमीटर की दूरी पर थलैया सागर पर्वत श्रृंखला में यह ताल स्थित है, तो आप ये ध्यान रखेंगे। पर्वत श्रृंखला पूछी जा सकती है उसके आसपास की, तो ये है थलैया सागर पर्वत श्रृंखला। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड क्रांति दल के प्रथम अध्यक्ष थे। उत्तराखंड क्रांति दल के प्रथम डी डी पंत। अगला क्वेश्चन देखिए, बाजपुर शहर किस नदी के तट पर स्थित है? बाजपुर शहर स्थित है आपके धूमा नदी के तट पर। देखिए, बाजपुर शहर उधम सिंह नगर जिले में स्थित है, जो धूमा नदी के तट पर स्थित है। बाजपुर का अगर पुराना नाम आपसे पूछा जाता है तो इसका पुराना नाम है मुंडिया। यह नगर बाज बहादुर चंद द्वारा बसाया गया था, तो आप ये ध्यान रखें। बाजपुर में उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी को पहली सहकारी चीनी मिल खोली गई, जो देश में प्रथम सहकारी चीनी मिल थी। काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट डाउन जरूर करें गाइस। अगला देखिए, विश्वनाथ गुफा किस जिले में स्थित है? विश्वनाथ गुफा स्थित है आपके टिहरी जनपद में। देखिए, विश्वनाथ गुफा टिहरी जनपद के हिंदाव पट्टी केदारनाथ मार्ग पर विश्वनाथ पर्वत पर स्थित है। यह आदि गुरु शंकराचार्य की तपस्थली भी है। यहाँ पे आदि गुरु शंकराचार्य ने तप किया था। यह स्थान या गुफा गुरु वशिष्ठ की तपस्थली के रूप में भी प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है, नंधौर वन्य जीव विहार का गठन कब हुआ? नंधौर वन्य जीव विहार का गठन हुआ 2012 में। देखिए, वन नंधौर वन्य जीव विहार वन्य जीवों व वनस्पतियों के संरक्षण हेतु दिसंबर 2012 में नैनीताल में नंधौर नदी के आसपास उधम सिंह नगर के बॉर्डर पर इस वन्य जीव विहार का गठन किया गया। नैनीताल और उधम सिंह नगर जिले के बॉर्डर पर इसका गठन किया गया है, जिसका क्षेत्रफल की अगर हम बात करते हैं तो इसका क्षेत्रफल 270 वर्ग किलोमीटर है।
तो आप ये ध्यान में रखें। अगला क्वेश्चन देखिए, विकल्प पत्रिका का प्रकाशन किसने किया? विकल्प पत्रिका का प्रकाशन किया शैलेश मटियानी ने। अगला क्वेश्चन है, सुमित्रा नंदन पंत की कुमाऊनी भाषा की प्रसिद्ध कविता है। सुमित्रा नंदन पंत की कुमाऊनी भाषा की प्रसिद्ध कविता है बुरुंस। अगला क्वेश्चन देखिए, गढ़वाल की दिवंगत विभूतियां पुस्तक किसकी है? गढ़वाल की दिवंगत विभूतियां पुस्तक है आपके भक्त दर्शन की। देखिए भक्त दर्शन की बात करते हैं, इनका जन्म 12 फरवरी 1912 ईस्वी को पौड़ी जिले के भौराण गांव में हुआ था। उन्नीस ईस्वी उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में इनके और भैरवदत्त धुलिया के संपादकत्व में लैंसडाउन पौड़ी से कर्मभूमि नामक साप्ताहिक अखबार का प्रकाशन शुरू हुआ। बारह वर्ष के प्रयासों के बाद इन्होंने गढ़वाल की दिवंगत विभूतियां नामक पुस्तक लिखी। इसके अलावा इन्होंने सुमन स्मृति ग्रंथ, कलाविद बैरिस्टर मुकुंदीलाल स्मृति ग्रंथ व स्वामी रामतीर्थ स्मृति ग्रंथ लिखी। तो काफ़ी ग्रंथ इन्होंने ग्रंथों की रचनाएं की है, तो आप ये ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है आपका, उत्तराखंड सेवा निधि एवं पर्यावरण शिक्षा संस्थान कहाँ स्थित है? उत्तराखंड सेवा निधि एवं पर्यावरण शिक्षा संस्थान स्थित है आपके अल्मोड़ा में। अगला देखिए, किस पर्यावरण संरक्षक को खान माफियाओं से लोहा लेने वाले के रूप में जाना जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, नोट डाउन जरूर करें। ये हैं आपके अवधेश कौशल। देखिए पर्यावरण प्रेमी अवधेश कौशल ने उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में देहरादून मसूरी क्षेत्र में खनन को प्रतिबंधित करने के लिए सर्वोच्च न्यायालय में जनहित याचिका दायर की थी। उस समय पर्यावरण के मुद्दे पर दायर होने वाली यह प्रथम याचिका थी और फैसला भी इनके पक्ष में था। बाद में उन्होंने देहरादून से 11 किलोमीटर दूर स्थित सहस्त्रधारा क्षेत्र में बड़े पैमाने पर पौधारोपण किया था। अगला क्वेश्चन है आपका, इंडियन म्यूजिक की रचना की। इंडियन म्यूजिक की रचना की स्वामी राम ने। अगला क्वेश्चन है, फास्ट ट्रैक कोर्ट का गठन कब किया गया? फास्ट ट्रैक कोर्ट का गठन किया गया 2001 में। अगला क्वेश्चन देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम जनघनत्व वाला जिला है। 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम जनघनत्व वाला जिला है आपका उत्तरकाशी जिला। अगला क्वेश्चन है, बोक्सा बिरादरी पंचायत का सबसे बड़ा अधिकारी होता है। बोक्सा बिरादरी पंचायत का सबसे बड़ा अधिकारी होता है तखत। अगला है, खोदरी परियोजना किस नदी पर स्थित है? खोदरी परियोजना स्थित है आपके यमुना नदी पर। अगला है, राज्य में जायका परियोजना किसके सहयोग से चलाई जा रही है? राज्य में जायका परियोजना चलाई जा रही है आपके जापान के सहयोग से। अगला क्वेश्चन है आपका, विकलांगों के भरण पोषण हेतु प्रतिमाह कितने रुपए पेंशन? आठ सौ रुपये पेंशन स्वरूप दिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, देवभूमि मुस्कान योजना कब शुरू हुई? देवभूमि मुस्कान योजना शुरू हुई 2009 में। देखिए, देवभूमि मुस्कान योजना 2009 में शुरू की गई। यह योजना समाज के वंचित वर्ग के छात्रों की उत्कृष्ट शिक्षा दिलाने के लिए शुरू की गई है। इस योजना के तहत निःशुल्क शिक्षा दी जाती है। इस योजना के लिए राज्य में कुल इकचालीस शिक्षा केंद्र चिन्हित किए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान स्थित है आपके रुड़की में। अगला है, उत्तराखंड अक्षय ऊर्जा विकास निगम की स्थापना की गई। उत्तराखंड अक्षय ऊर्जा विकास निगम की स्थापना की गई है पिथौरागढ़ में। अगला क्वेश्चन देखिए, विद्यासागर नौटियाल का जन्म कब हुआ? विद्यासागर नौटियाल का जन्म हुआ तेईस सितंबर 1933 को। तेईस सितंबर 1933 को विद्यासागर नौटियाल का जन्म हुआ। देखिए, तेईस सितंबर 1933 को टिहरी के माली देवल गांव में इनका जन्म हुआ और ये प्रसिद्ध कथाकार, स्वतंत्रता सेनानी एवं कम्युनिस्ट नेता विद्यासागर नौटियाल जो हैं, ये जीवन भर किसान और ग्रामीण जीवन से जुड़ी समस्याओं, आकांक्षाओं व संघर्षों को अपने साहित्य के माध्यम से मुखरित करते रहे। टिहरी राजशाही के विरुद्ध भी इन्होंने संघर्ष किया। यमुना के बागी बेटे, भीम अकेला, झुंड से बिछुड़ा, उत्तर बायां है आदि इनकी प्रसिद्ध कृतियां हैं। इन्हें ध्यान में रखें आप, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके आगामी एग्ज़ाम के लिए। इन्हें साहित्य सेवा के लिए श्री लाल शुक्ल स्मृति इफ्को साहित्य सम्मान व पहल सम्मान सहित कई सम्मान मिले थे। ओके गाइस, आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड हमारे YouTube channel study with aim को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।